ये है tata harrier EV. इसे टाटा ने अपने हैरियर को इलेक्ट्रिक वर्जन में लॉन्च किया है। हालांकि टाटा ने अपने हैरियर को नए facelift या नए जनरेशन के साथ न लॉन्च करते हुए इलेक्ट्रिक वर्जन को लॉन्च किया है, जिसे auto expo 2023 में शो किया गया है। इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। सबसे पहले इसके टेल लाइट को देखिए, जो कनेक्टिंग टेल लाइट है, जो नए ग्राफिक डिज़ाइन के साथ आते हैं। इसमें आपको नए एलॉय मिलेंगे जो काफ़ी बेहतर लगते हैं। हालांकि गाड़ी के डायमेंशंस वही होंगे, जो भी फ़र्क होंगे थोड़े से फ़र्क होंगे, क्योंकि ग्राफिक डिज़ाइन में थोड़े से लेंथ बढ़ सकते हैं, लेकिन ये गाड़ी काफ़ी बेहतर लगती है। इतने बड़े सेगमेंट में इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च करना ये टाटा की ही बस की बात है। इतने बड़े में आपको इस सेगमेंट में काफ़ी किसी भी गाड़ी में इलेक्ट्रिक नहीं आता है। अगर बात करें इस गाड़ी के फ्रंट लुक की, तो फ्रंट लुक देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन बनाया गया है। नए एलईडी लाइट के साथ ये काफ़ी बेहतर लगती है। कम्प्लीटली नया फ्रंट डिज़ाइन है और रियर डिज़ाइन है, जो देख सकते हैं आप, काफ़ी बेहतर लगता है। अगर बात करें इस गाड़ी के डायमेंशंस की, तो डायमेंशंस आपको लगभग थोड़े से ही फ़र्क पड़ेंगे, बाकी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। इसमें नए आपको डायमंड कट एलॉय मिलेंगे। अगर बात करें इस गाड़ी के पावर फिगर की, तो यह 200 पीएस पावर जनरेट करेगा। अगर बात करें इसकी स्पीड की, तो ये 0 से 100 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड को ये सिर्फ मात्र 10 सेकंड में पकड़ लेगा। अगर बात करें इसके मोटर की, तो इसमें आपको 60 किलोवाट का मोटर लगा होगा। अगर बात करें इसके रेंज की, तो यह 400 से 450 किलोमीटर की रेंज देगा एक बार फुल चार्ज करने में। लाइटनिंग सेटअप जाने तो एक कम्प्लीटली एलईडी लाइटनिंग सेटअप होगी। अगर इसके फीचर्स को जाने तो इसमें आपको सनरूफ मिलेगा, wireless charging, Android Auto, Apple CarPlay, ventilator front driver seat और को ड्राइवर सीट, प्रीमियम सीट मिलेंगी इसमें आपको, air purifier, air bags, ABD, EBS, ये सारे सिक्योरिटी फीचर आपको मिलेंगे इस tata harrier EV में। हालांकि इसे अभी auto expo में शो किया गया है, लेकिन जल्द ही ये अप्रैल 2023 में टाटा के सभी शोरूम पे अवेलेबल हो जाएंगी। अगर बात करें इसके अनुमानित कीमत की, तो ये लगभग 30 लाख के आसपास इसकी कीमत होने वाली है। ये थी जानकारी आपको tata harrier EV के बारे में। अगर गाड़ियों से जुड़ी जानकारी में आपको इंटरेस्ट हो तो हमारे चैनल inspire moto india को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि tata Harrier का ये इलेक्ट्रिक वर्जन आपको कैसा लगा, इसका लुक और डिज़ाइन आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।